अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class eighth chapter number three subject math understanding Quadrilaterals के बारे में। तो आज हम सीखेंगे क्वाड्रिलेटरल किसको कहते हैं और इसके जो टाइप्स है वो क्या है। तो इससे पहले हम क्या करेंगे, हम पहले हम सीखेंगे Curves, Curves के बारे में, कर्व किसको कहते हैं और पॉलीगन किसको कहते हैं। तो उसके बाद हम आएंगे Quadrilaterals पर। तो पहले हम यहाँ पे देखेंगे कर्व किसको कहते हैं। अगर आप एक प्लेन सरफेस लेते हैं तो इस पे आप एक से ज़्यादा पॉइंट्स को कनेक्ट करते हैं तो इसको हम कर्व कहते हैं। जैसे हम कुछ Curves यहाँ पे ड्रा करते हैं, जब हम एक से ज़्यादा पॉइंट्स को ड्रा करते हैं तो इसको हम कर्व कहते हैं, ठीक है। तो ये जो Curves है ये सिंपल भी हो सकती है और सिंपल नहीं भी हो सकती है, और ये कर्व जो है क्लोज्ड भी हो सकती है और ओपन भी हो सकती है। तो यहाँ हम आपको दिखाएंगे सिंपल कर्व, क्लोज्ड कर्व और ओपन कर्व में क्या फ़र्क है और किसको कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने कुछ Curves बनाई है। आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारी Curves हमने यहाँ पे बनाई है। ये सभी जो है अगर चाहे टीडी हो सीडी हो, इन सब को हम क्या कहेंगे, Curves कहेंगे। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे इसमें से क्लोज्ड कौन है और ओपन कौन है। ये अगर आप देखेंगे पहली जो कर्व है यहाँ हमने ये इसको हम क्लोज्ड कर्व कहते हैं क्योंकि ये आ, सभी आ, तरह से क्लोज्ड है, बंद है। ये दूसरी कर्व जो है ये भी क्लोज्ड है और ये जो है ओपन है, क्लोज्ड कर्व है, ओपन कर्व है, क्लोज्ड है, क्लोज्ड है, ओपन है। तो आपको समझ आया होगा कि ओपन कर्व हम किसको कहते हैं और क्लोज्ड कर्व किसको कहते हैं। अब दूसरी बात है इनमें से आ, सिंपल कौन सी है। अगर आप देखेंगे ये जो है ये simple Curves हैं और ये एक जो है ये सिंपल नहीं है। या जैसे हम ऐसे एक और बनाएंगे, ये भी कर्व है मगर सिंपल नहीं है। तो ये सभी यहाँ, यहाँ पे Curves कहलाएंगी और इसमें से कुछ Curves जो है सिंपल है, कुछ Curves क्लोज्ड है और कुछ ओपन Curves है, ठीक है।
तो इसके बाद हम अब देखेंगे पॉलीगन हम किसको कहेंगे, इनमें से कौन सी कर्व पॉलीगन है और कौन सी पॉलीगन नहीं है। सबसे पहले हम देखेंगे पॉलीगन हम किसको कहते हैं। पॉलीगन उस सिंपल कर्व को कहते हैं जो लाइन सेगमेंट से बनती है। जैसे इसमें जो ये कर्व है ये पॉलीगन है, क्योंकि ये जो है लाइन सेगमेंट से बनी है। Simple closed curve made up of line segments is called है पॉलीगन। पॉलीगन हम किसको कहेंगे? जो भी कर्व लाइन सेगमेंट से बनी है, यानी स्ट्रेट लाइन से बनी है और क्लोज्ड है, उसको हम पॉलीगन कहते हैं। अब इसमें से हम देखेंगे कौन कौन सी कर्व पॉलीगन है। ये पॉलीगन है, ये पॉलीगन है, ये क्लोज लाइन सेगमेंट से बनी है मगर ओपन है, इसको हम पॉलीगन नहीं कहेंगे। ये यहाँ पे पॉलीगन है। इसका मतलब है जो भी क्लोज्ड कर्व है और लाइन सेगमेंट से बनी है तो उन Curves को हम पॉलीगन कहते हैं। ठीक है, तो इसके बाद हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ polygons. जैसे मैं किसी स्टूडेंट से कहूँगा आप अब पॉलीगन बनाइए, तो वो क्या करेंगे, आ, कोई आ, ऐसे बनाएगा पॉलीगन, कोई इसके चार साइड्स बनाएगा और कोई इससे ज़्यादा साइड्स बनाएगा। ये हम हमने जितने भी Curves यहाँ पे नीचे ड्रा की है ये सभी polygons है, क्योंकि यहाँ पे जो भी हमने Curves बनाए हैं सभी लाइन सेगमेंट से बनी है। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक और बनाएंगे। इन सब को हम क्या कहेंगे? Polygons, क्योंकि ये सभी लाइन सेगमेंट से बना बने हैं। अब इनको हम क्लासीफाई करेंगे इनके साइड्स के हिसाब से, यानी किस में कितने साइड्स है। हम पहले देखेंगे कम से कम कितनी साइडों से एक पॉलीगन बनता है। कम से कम एक पॉलीगन जो है कम से कम तीन साइड से बनता है। तो जो पॉलीगन अब तीन लाइन सेगमेंट से बनता है इसको हम ट्रायंगल कहते हैं। पॉलीगन तो है मगर अब ट्रायंगल क्लासिफिकेशन में अब ट्रायंगल आएगा। तो इसके बाद जो चार साइड से बनता है उसको हम क्या कहते हैं? क्वाड्रिलेटरल।
और इसके बाद जो पांच साइड से बनता है इसको हम कहते हैं पेंटागन। फिर छः six sides, one two three four five six, इसको कहते हैं हम हेक्सागन। इसी तरीके से ये भी क्वाड्रिलेटरल ही है, ये ट्रायंगल है। इसके बाद जो सात साइड से बनता है वो हेप्टागन। फिर आठ साइड से बनेगा जो उसको कहते हैं ऑक्टागन। फिर नैनोगन, डीकागन दस साइड से बनता है। तो जितने भी साइड से बनेगा उनको अपने साइड्स के हिसाब से हम क्लासीफाई करते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या पढ़ना है आज, क्वाड्रिलेटरल। तो इससे पहले हम एक और बात बताएंगे। जो अब ये क्वाड्रिलेटरल जो polygons है, तो उससे पहले हम इनमें देखेंगे डायगोनल हम किसको कहते हैं। डायगोनल जैसे अगर हम दो नॉन कंसेक्यूटिव वर्टिसेस को आपस में कनेक्ट करते हैं तो इसको हम डायगोनल कहते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एक डायगोनल ड्रा किया है, ये वर्टेक्स और ये वर्टेक्स ये कंसेक्यूटिव है, ये और ये नॉन कंसेक्यूटिव है। तो जब हम नॉन कंसेक्यूटिव वर्टिसेस को आपस में ज्वाइन करते हैं, कनेक्ट करते हैं, वहाँ जो लाइन बनती है उस लाइन को हम क्या कहते हैं, डायगोनल। यहाँ से इसमें दो डायगोनल बने हैं। इसी तरीके से इसमें भी बन सकते हैं, इसमें भी बन सकते हैं, इसमें भी दो डायगोनल्स बनेंगे। ठीक है, अब देखिए ये पेंटागन है, इसमें कितने बनेंगे, वन टू थ्री फोर और फाइव। ठीक है, तो ट्रायंगल में कोई डायगोनल नहीं होता है। तो जब हम किसी पॉलीगन में दो नॉन कंसेक्यूटिव वर्टिसेस को आपस में ज्वाइन करते हैं, जो लाइन वहाँ पे बनती है उसको हम डायगोनल कहते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे है, एक पॉलीगन में हम कैसे फाइंड करेंगे इसमें कितने डायगोनल होते हैं। इसके लिए जो फार्मूला है वो है n into n minus three divide by two. जैसे ये हेक्सागन है, इसके कितने साइड से, one two three four five six, इसके छः साइड से। हमने ये पता करना है कि इसमें कितने जो डायगोनल्स है, कितने डायगोनल्स बनेंगे। तो इसमें जो डायगोनल्स हैं, एन यहाँ पे नंबर ऑफ साइड्स, हमने देखना है इसमें कितने, इसके साइड्स कितने हैं, सिक्स। यहाँ पे हम लिखेंगे एन सिक्स, फिर से six minus three divide by two, two one ज़ार टू थ्री ज़ार सिक्स, that is three, six में से थ्री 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 ज़ार नाइन। ठीक है, तो इसका मतलब है इस हेक्सागन में टोटल नाइन डायगोनल्स बनेंगे। और एग्जाम एक एग्जांपल हम बताएंगे यहाँ पे, अगर किसी साइड से तो आपको बताना है इसमें कितने डायगोनल्स बनेंगे। तो आपने क्या करना है, फार्मूला यही रहेगी, यानी twelve into twelve minus three divide by two, two one ज़ा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, that is six into twelve में से थ्री निकालेंगे नाइन, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर। तो जिस पॉलीगन के ट्वेल्व साइड्स होंगे उसके डायगोनल जो है फिफ्टी फोर होंगे। ओके, तो ये रही डायगोनल्स की बात। अब हम देखेंगे यहाँ पे कन्वेक्स पॉलीगन और concave पॉलीगन में क्या फ़र्क है। कन्वेक्स पॉलीगन किसको कहते हैं और concave पॉलीगन किसको कहते हैं। कन्वेक्स पॉलीगन उस पॉलीगन को कहते हैं जिसके सभी एंगल जो है लेस देन वन हंड्रेड एटी होते हैं, यानी जितने भी एंगल्स पॉलीगन में है वो वन हंड्रेड एटी से कम अगर है तो उसको हम कन्वेक्स पॉलीगन कहते हैं। अगर आप यहाँ पे जो ये polygons है इनके सभी एंगल जो है one hundred less than one hundred eighty है। ये दूसरा पॉलीगन है यहाँ पे, इसके भी एंगल जो है वन हंड्रेड एटी से कम है। और एक बात, जो इनके डायगोनल्स होते हैं कन्वेक्स polygons के डायगोनल, वो सारे डायगोनल्स इन साइड में लाई करते हैं। जैसे हम यहाँ पे इसके डायगोनल्स ड्रा करते हैं तो जो दोनों डायगोनल्स हैं वो क्वाड्रिलेटरल के इन साइड में है। ये एक पॉलीगन है, इसमें भी जो डायगोनल्स हमने ड्रा की है सारे जो डायगोनल्स है इन साइड the polygon है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे जितने भी डायगोनल्स हैं वो सारे इन साइड में हैं। इसका मतलब है जो कन्वेक्स पॉलीगन होता है उसके सभी एंगल जो है वो लेस देन वन हंड्रेड एट्टी होते हैं और जितने भी इसके डायगोनल्स होते हैं वो इन साइड में लाई करते हैं। उसका कोई हिस्सा, डायगोनल का कोई हिस्सा आउटसाइड में नहीं होता है। और जो concave पॉलीगन होता है उसके जो एंगल्स होते हैं उसमें एटलीस्ट वन एंगल जो है वो होता है रिफ्लेक्स, यानी वन हंड्रेड एटी से ज़्यादा, जिसका जैसे ये एंगल है इस पॉलीगन में ये जो एंगल है रिफ्लेक्स है, यानी वन हंड्रेड एटी से ज़्यादा है। तो इसका मतलब है ये जो पॉलीगन है ये कनकेव है। इसी तरीके से ये पॉलीगन है, इसमें भी ये एक जो एंगल है ये भी वन हंड्रेड एटी से ज़्यादा है, बाकी वन हंड्रेड एटी से कम है, मगर एटलीस्ट वन एंगल जो है वन एटी से ज़्यादा है, यानी रिफ्लेक्स है। इसी तरीके से इस पॉलीगन में भी आप देखेंगे एक एंगल जो है रिफ्लेक्स है, यानी वन हंड्रेड एटी से ज़्यादा है। तो इनको हम concave polygons कहते हैं। और दूसरी बात जो है इनके जो डायगोनल्स है <clears throat> डायगोनल का कोई हिस्सा या कोई डायगोनल आउटसाइड में लाई करते हैं। जैसे ये डायगोनल है इन साइड में है, अब यहाँ से हम डायगोनल ड्रा करते हैं, ये इसका जो डायगोनल है आउटसाइड में लाई करते हैं। इसी तरीके से ये इसमें जो ये डायगोनल है आउटसाइड में आउटसाइड में लाई करते हैं। यहाँ पे भी आप देखेंगे आउटसाइड में डायगोनल्स हैं, कुछ डायगोनल्स इन साइड में हैं, कुछ डायगोनल्स आउटसाइड में हैं। यानी इसका मतलब है जो concave polygons होते हैं उनके जो डायगोनल्स है या डायगोनल का कुछ हिस्सा जो होता है आउटसाइड में लाई करता है, और उनके जो एंगल्स है, एंगल्स जो एंगल्स होते हैं उनमें ऐसे एटलीस्ट वन एंगल जो है होता है वो रिफ्लेक्स होता है। यानी जिस पॉलीगन का कोई एंगल या एक एंगल ए वन एटी से ज़्यादा है और डायगोनल का कोई हिस्सा आउटसाइड में लाई करता है उसको हम concave पॉलीगन कहते हैं। और जिस पॉलीगन के सारे एंगल्स इनसाइड डायगोनल्स इनसाइड में होते हैं और सारे एंगल जो होते हैं वन एटी से कम होते हैं उनको हम convex polygons कहते हैं। अब हम देखेंगे regular पॉलीगन और irregular पॉलीगन में क्या फ़र्क है। हम regular पॉलीगन उस पॉलीगन को कहते हैं जिसके सभी साइड्स और एंगल्स बराबर होते हैं, यानी जो इक्वी एंगुलर और इक्वी इक्विलेटरल होता है, यानी साइड्स और एंगल्स बराबर होते हैं। जैसे इक्विलेटरल ट्रायंगल है, स्क्वायर है या पेंटागन है जिसमें सभी एंगल्स बराबर है और सभी साइड्स बराबर है, इन polygons को हम regular पॉलीगन कहते हैं। और irregular पॉलीगन इस पॉलीगन को कहते हैं जिसमें एंगल्स और साइड्स बराबर नहीं होते हैं एक दूसरे के, ठीक है, उन polygons को हम irregular पॉलीगन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम एंगल्स पे जाएंगे। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे sum of angles of a quadrilateral, sum of angles of in a quadrilateral, यानी एक पॉलीगन में जितने भी एंगल्स हैं उनका सम कितना होता है वो आप कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाएंगे। ट्रायंगल का आपको पता है इसमें जो एंगल्स है थ्री एंगल्स है, उनका जो सम होता है वन हंड्रेड एटी होता है। इसके बाद हम क्वाड्रिलेटरल बनाएंगे। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे एक डायगोनल यहाँ पे ड्रा करते हैं तो ये जो क्वाड्रिलेटरल है दो ट्रायंगल्स में डिवाइड हो जाता है। इसका सम वन हंड्रेड एटी होगा, इसका सम वन हंड्रेड एटी होगा, तो टोटल जो सम बनता है थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ से हम एक और क्वाड्रिलेटरल बनाएंगे, पॉलीगन बनाएंगे।
इसको भी हम अगर डिवाइड करेंगे तो दो ट्रायंगल्स में होता है, तो इसका मतलब है इसमें भी 360 एंगल्स का सम होगा। या हम पेंटागन बनाएंगे यहाँ पे, अगर हम इसको ट्रायंगल्स में डिवाइड करेंगे वन टू और थ्री, वन टू थ्री, इसका one hundred eighty, one hundred eighty और वन हंड्रेड एटी, तो टोटल कितना बनता है one hundred eighty into three, three zero three eight ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ा plus two five, four five hundred forty. अब आप कैसे करेंगे सम, कैसे निकालेंगे किसी पॉलीगन का जिसके चार साइड्स, पांच साइड्स या जितने भी साइड्स होंगे, तो इसके लिए फार्मूला है N minus two into one hundred eighty, यानी इसके जितने भी साइड्स है उसमें से टू माइनस करना है और मल्टीपल करना है वन हंड्रेड एटी, तो वो जो वहाँ से जो आंसर आएगा उतना सम होगा उस क्वाड्रिलेटरल में। फॉर एग्जांपल किसी पॉलीगन में नाइन साइड्स है, तो आपने बताना है उसके एंगल्स का टोटल सम कितना होगा। तो आप क्या करेंगे, nine minus two into one hundred eighty, that is nine minus two seven into one hundred eighty, यानी वो सात ट्रायंगलों में डिवाइड हो जाएगा। Seven zero zero seven eight fifty six, seven one seven plus five हो गया ट्वेल्व, दैट इज़ जिस पॉलीगन में नाइन साइड्स होंगे उसमें जो एंगल्स है उनका सम होगा one hundred, one thousand two hundred sixty. यानी आपने क्या करना है, N minus two into one hundred eighty, जितने भी उसके साइड्स है उसमें से टू माइनस करना है और मल्टीपल करना है वन हंड्रेड एटी। इस तरीके से आप sum of angles of a polygon निकाल सकते हैं। जैसे हेक्सागन है, हेक्सागन में कितने साइड्स होते हैं, सिक्स साइड्स। आपने बताना है इसमें जो एंगल्स है उनका सम कितना होगा। आप क्या करेंगे, six minus two into one hundred eighty, that is six minus two four into one hundred eighty, four zero ज़ार zero, four eight ज़ार thirty two, four one ज़ार four plus three seven hundred twenty होगा हेक्सागन के एंगल्स का सम। इस तरीके से आप एंगल्स का सम भी निकाल सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही है। इंशाल्लाह अगले वीडियो में हम एक्सरसाइज करेंगे, इसकी जितनी भी एक्सरसाइज हैं उनको हम करेंगे, तो इसके बाद वो वीडियो भी आएगा। Thank you very much.